इस वीडियो में हम वैक्यूम सर्किट ब्रेकर्स के बारे में बात करेंगे। जैसा कि पिछले तीन वीडियोस में हमने सर्किट ब्रेकर्स के तीन अलग अलग टाइप्स को देखा, oil circuit breaker, air blast circuit breaker और S F six circuit breaker को हमने देखा, उनकी फंक्शनिंग और उनके वर्किंग को हमने देखा। इस वीडियो में हम vacuum circuit breaker के बारे में पूरी डिटेल में बात करेंगे। पहले हम कंस्ट्रक्शन देखेंगे, फिर वर्किंग, उसके बाद एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस और एप्लीकेशंस के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो के जो आपको नोट्स बनाने हैं अगर, तो आप हमारी वेबसाइट से जाकर के बना सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल सकता है, या फिर आप डायरेक्ट electrical Paathshala dot com भी सर्च कर सकते हैं। वहाँ पर आपको और भी बहुत सारी चीज़ें मिल सक मिल जाएंगी, जैसे कि क्विज़ हम वहाँ पर अपलोड करते रहते हैं, अलग अलग सब्जेक्ट्स के क्विज़ आपको मिल जाएंगे, टेस्ट आपको मिल जाएंगे, बाकी सारे सब्जेक्ट्स की जो थ्योरेटिकल नॉलेज है वो भी आपको वहाँ पर मिल जाएगी रीड करने के लिए और नोट्स बनाने के लिए। ये जो पीडीएफ फाइल्स हैं ये भी मैं वहाँ पर अपलोड करता रहता हूँ, कुछ अपलोड कर चुका हूँ, कुछ अपलोड आगे मैं कर दूंगा। तो आप वेबसाइट पर ज़रूर जाके देखिए और हमारे Telegram channel को आप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको पीडीएफ फाइल्स और बुक्स वगैरह प्रोवाइड कराई जाती हैं, क्विज भी वहाँ पर स्टार्ट रहते हैं। फेसबुक ग्रुप और Instagram पर भी आप हमको ज्वाइन कर लीजिए। अगर आप इंग्लिश में कोई वीडियो आपका देखता है तो इंग्लिश यूट्यूब चैनल को भी फॉलो कर सकते हैं। देखिए, vacuum circuit breaker जो है ये बहुत ही सिंपल इनकी फंक्शनिंग है, बहुत ही आसान है समझने में, तो आप इस वीडियो को अच्छे से देखिएगा, पूरा आखिरी तक देखिएगा। Vacuum circuit breaker जैसा कि इसके नाम में ही लिखा है, इसके अंदर जो आर्क क्वेंचिंग मीडियम है वो वैक्यूम को लिया जाता है, मतलब वैक्यूम के द्वारा यहाँ पर आर्क को फिनिश किया जाता है। अब वो हम आगे वर्किंग में देखेंगे कि किस तरीके से फिनिश किया जाता है। पहले मैं आपको इंट्रोडक्शन बता दूं कि वैक्यूम सर्किट ब्रेकर्स में जो वैक्यूम लिया जाता है उसका जो रेंज होती है, जो ऑर्डर होता है, वो होता है ten raise to the power minus five to ten raise to the power minus seven torr. एक टॉर जो होता है वो वन मिलीमीटर ऑफ मरकरी के बराबर होता है। इतना वैक्यूम यूज में लिया जाता है। कभी कभी ten raise to the power minus four भी रेंज में आ जाता है। Vacuum circuit breaker जो है इसके इसके अंदर जो वैक्यूम होता है वो बाकी मीडियम्स, जो बाकी सर्किट ब्रेकर्स के मीडियम्स होते हैं, ऑयल, एस एफ सिक्स या फिर एयर circuit breaker, उन सबसे ज़्यादा इसकी इंसुलेटिंग स्ट्रेंथ होती है। डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ जो है वो वैक्यूम की ही सबसे ज़्यादा होती है। ये जो करंट को इंटरप्ट करता है पहले साइकिल में ही इंटरप्ट कर देता है। ये फंक्शनिंग मैं आपको वर्किंग में बताऊंगा। अब हम कंस्ट्रक्शन की बात करते हैं। तो देखिए, कंस्ट्रक्शन के अंदर अगर आप यहाँ से यहाँ पर गौर से देखेंगे तो ये जो बाहर का एनवलप होता है ये ग्लास का बना होता है। ग्लास का इसलिए इसलिए बनाया जाता है ताकि जो अंदर ऑपरेशन होता है उसको आप जान सकें कि क्या ऑपरेशन अंदर हो रहा है। जब अपना ग्लास सिल्वर मिरर से होके मिल्की वाइट कलर का जब हो जाता है तो हमको ये पता लग जाता है कि अपना vacuum circuit breaker के अंदर अब वैक्यूम लूज हो रहा है, वैक्यूम खत्म हो रहा है, तो हम वो समझ जाते हैं, उस टाइम पर उसकी ज़रूरी जो भी कदम होते हैं वो उठा लेते हैं। इसलिए ग्लास एनवलप यूज में लिया जाता है। उसके अंदर यहाँ पर सिरेमिक एनवलप भी यूज में लिया जाता है, जो कि एज अ इंसुलेटिंग इंसुलेटर की तरह उसको स्ट्रेंथ प्रोवाइड कराता है। उसके बाद हमारे यहाँ पर दो कॉन्टैक्ट्स होते हैं, एक होता है फिक्स्ड कॉन्टैक्ट, एक होता है मूविंग कॉन्टैक्ट। ये होता है फिक्स्ड कॉन्टैक्ट, ये होता है मूविंग कॉन्टैक्ट। फिक्स्ड कॉन्टैक्ट जो होता है उसको एंड कैप के साथ फिक्स कर दिया जाता है। मूविंग कॉन्टैक्ट जो है उसके बेलोज लगाए जाते हैं, वहां पर कड़ियां टाइप की वहां पर लगाई जाती है, जिसके द्वारा ये ऊपर नीचे आसानी से मूव हो जाए। ये जो मेटेलिक बेलोज हैं ये हमारे स्टेनलेस स्टील के बने होते हैं। यहाँ पर लिखा भी होगा, देखिए यहाँ पर लिखा है स्टेनलेस स्टील के बेलोज बनते हैं। इसके बाद ये जो बेलोज हैं इनको बाहर से स्प्रिंग मैकेनिज्म या फिर सोलेनॉइड मैकेनिज्म के साथ कनेक्ट किया जाता है, जिसकी वजह से बेलोज जो हैं ये इस इस मूविंग कॉन्टैक्ट को आसानी से मूव कर पाते हैं। उसके बाद ये जो फिक्स कॉन्टैक्ट और मूविंग कॉन्टैक्ट के बीच का जो एरिया है इसको हम आर्किंग रेंज बोलते हैं। जो आर्क बनती है वो यहाँ पर बनती है। यहाँ पर एक स्पटर शील्ड लगाई जाती है। ये स्पटर शील्ड जो है ये स्टेनलेस स्टील की बनी होती है और ये मेटल आयंस को बाहर जाने से बचाती है। एज अ इंसुलेटर ही ये भी यहाँ पर यूज करती है, यहाँ पर बचाव करती है, मेटल आयंस को इधर उधर होने से बचाती है। अब हम यहाँ पर वर्किंग समझेंगे कि ये पूरा सिस्टम वर्क कैसे करता है। देखिए, शुरू शुरू में जब ब्रेकर ऑपरेट नहीं करता है, मतलब जब कोई फॉल्ट नहीं आता है, उस कंडीशन में ये जो मूविंग कॉन्टैक्ट है ये ऊपर होता है और यहाँ पर कनेक्टेड होता है, इसके साथ इस तरीके से कनेक्टेड रहता है। लेकिन जब हमारा ब्रेकर ऑपरेट करता है, जब कोई फॉल्ट आता है, तो ये जो मूविंग कॉन्टैक्ट है धीरे धीरे नीचे आता है इन बेलोज की मदद से, और नीचे आते आते यहाँ पर आ गया। अब जैसे ही नीचे होने लगता है तो यहाँ पर एक आर्क बनती है। अब बाकी सर्किट ब्रेकर्स में जिस तरीके से आर्क बनती थी, यहाँ पर उस तरीके से आर्क नहीं बनती है, क्योंकि यहाँ पर जो मीडियम है उसके अंदर कोई गैस मौजूद नहीं है, कोई पार्टिकल्स मौजूद नहीं है, कुछ भी मौजूद नहीं है। यहाँ पर सिंपल एयर भी नहीं होती है, प्योर वैक्यूम है। तो अगर यहाँ पर कुछ पार्टिकल्स है ही नहीं तो यहाँ पर आर्क कैसे बनेगी, आयोनाइजेशन किसका होगा? तो यहाँ पर नॉर्मल आर्क नहीं बनती है। तो सर सवाल ये आता है कि यहाँ पर आर्क कैसे बनती है फिर, तो वो मैं आपको समझाऊंगा। देखिए यहाँ पर जो है ये जो हमारा सरफेस होती है इस मूविंग कॉन्टैक्ट की, इसके ऊपर माइक्रो प्रोजेक्शंस होते हैं। माइक्रो प्रोजेक्शंस हम कह सकते हैं कि ये जो मान लीजिए कुछ इस तरीके की सरफेस है तो इस पे कुछ इस तरीके के माइक्रो प्रोजेक्शंस होते हैं जो हमको माइक्रोस्कोपिक लेवल पर ही नजर आएंगे, सिंपल नेकेड आईज से नजर नहीं आते हैं। ये जो होते हैं यहाँ पर क्या होता है कि जब अचानक से हम करंट को इंटरप्ट करते हैं, जब करंट को हम खत्म कर देते हैं, तो उस समय करंट डेंसिटी जो है यहाँ पर बहुत ज़्यादा हो जाती है। पहले तो आपका करंट सीधा सीधा दौड़ रहा था, जा रहा था, लेकिन आपने अचानक से करंट को खत्म कर दिया तो करंट का लास्ट पॉइंट क्या हुआ? करंट का लास्ट पॉइंट हुआ जो यहाँ पर माइक्रोस्कोपिक प्रोजेक्शंस बन रहे हैं या फिर ये जो मूविंग कॉन्टैक्ट की सरफेस है ये। तो यहाँ पर करंट डेंसिटी बहुत ज़्यादा होने की वजह से जो रेजिस्टिव हीटिंग है वो यहाँ पर डेवलप हो जाती है। तो ये रेजिस्टिव हीटिंग यहाँ पर होती है, उस वजह से क्या होता है, फील्ड एमिशन थ्योरी के अकॉर्डिंग हम ये चीज़ें समझा सकते हैं। तो रेजिस्टिव हीटिंग होने के बाद यहाँ पर जो है मेटल आयंस वेपराइज होने लगते हैं। ये जो सरफेस है ये मेटल आयंस को रिलीज करने लगती है, हीटिंग एक्सेसिव हीटिंग हो जाती है, उस वजह से यहाँ पर मेटल आयंस बाहर निकलने लगते हैं। अब मेटल आयंस के अंदर पॉजिटिव आयंस भी होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स भी मौजूद होते हैं, न्यूट्रल एटम्स भी होते हैं। तो उस वजह से क्या होता है कि जब ये मेटल आयंस इस एरिया में आते हैं, बीच वाले एरिया में, तो यहाँ पर एक करंट को पाथ मिल जाता है। तो जैसे ही करंट को एक पाथ मिलता है तो यहाँ पर एक आर्क डेवलप हो जाती है, क्योंकि इन मेटल आयंस के थ्रू ये इस वाले कॉन्टेक्ट तक रीच कर सकता है करंट। तो उस वो जो करंट होता है वो हमको आर्क के फॉर्म में नजर आता है। तो यहाँ पर एक आर्क बनती है। अब ये आर्क फिनिश कैसे होती है, ये हमारा मेन कंसर्न है, तो वो मैं आपको इस तरीके से समझाता हूँ। देखिए, आप जानते ही हैं कि ये जो एसी है, एसी करंट जो है वो हमारा कुछ इस तरीके से फ्लो होता है, ठीक है। ये एसी करंट का एक साइकिल है। अब एक साइकिल के अंदर ये यहाँ से शुरू हुआ, यहाँ पर जो है इसका एक जीरो आया, ये एक जीरो है, मतलब यहाँ पर करंट आपका जीरो हो जाएगा और एक यहाँ पर जीरो हो जाएगा। ये पूरा एक साइकिल है जिसके अंदर दो बार हमको करंट की जीरो वैल्यू मिल रही है। अब जैसे ही ये वाला जो करंट, जो हमारा करंट यहाँ पर जा रहा है, जो हमारी आर्क यहाँ पर बन रही है, जैसे ही ये आर्क एक बार जीरो करंट की वैल्यू जब होती है, उस समय क्या होता है कि जैसे ही हमारा ये करंट एक बार जीरो वैल्यू पर आता है तो इसका मतलब है कि करंट तो आपका जीरो हो चुका है। अब आपका जो काम करना है वो करना है इस मीडियम को। तो ये जो मीडियम है इसका मैंने आपको बताया कि डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ जो होती है सबसे ज्यादा होती है, तो ये उसको वहीं पर फिनिश कर देता है, दोबारा उस करंट को डेवलप नहीं होने देता है, रीस्ट्राइकिंग नहीं होने देता है। जो बाकियों में डर रहता है रीस्ट्राइकिंग होने का, इस वजह से हम वहां पर अलग-अलग स्विचेस भी यूज करते थे, आपने अगर देखे हो तो पिछले वाले वीडियोस। तो इसके अंदर क्या होता है कि डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ ज़्यादा होने की वजह से एक बार करंट अगर खत्म होता है तो दोबारा नहीं बन पाता है, आर्क नहीं बन पाती है और वहीं पर फिनिश हो जाता है, इसीलिए इसकी इंसुलेटिंग स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा है।
तो ये बात आपको समझ में आ गई कि एक बार करंट फिनिश हुआ तो दोबारा नहीं होगा। हाफ साइकिल, हाफ साइकिल के अंदर अंदर ही करंट को फिनिश कर देगा। ये vacuum circuit breaker की खास बात होती है, ये मैंने आपको इंट्रोडक्शन में बताया भी था। अब यहाँ पर जो, आ, हमारा जो कर ये जो आर्क है ये फिनिश होती है, तो इसके मैं तीन कारण आपको दे सकता हूँ दोबारा क्यों नहीं बनता है। पहला तो इसकी जो डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ है वो बहुत ज़्यादा होती है। दूसरा ये भी होता है कि ये जो मूविंग कॉन्टैक्ट है ये लगातार पीछे होता जा रहा है, तो एक सफिशिएंट डिस्टेंस मेंटेन कर लेता है। एक अच्छी खासी डिस्टेंस पर जब ये आ जाता है तो दोबारा कॉन्टैक्ट्स के बीच में वापस से करंट डेवलप होना बहुत मुश्किल है। तीसरा जो मेटल आयंस हैं ये कंडेंस हो जाते हैं, ये कंडेंस होकर के वापस से अपनी सरफेस पर आ जाते हैं, तो दोबारा से करंट को पाथ नहीं मिल पाता है। तो ये कुछ रीजंस भी आप लिख सकते हैं। बाकी जो मेन रीजन है वो यही है कि डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ हावी हो जाती है और एक बार डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ हावी होती है तो दोबारा आर्क नहीं बन पाती। ये पूरी इस सिस्टम की वर्किंग है। ये मैंने यहाँ पर पूरा लिख रखा है, आप चाहो तो इसका यहीं से स्क्रीनशॉट ले सकते हो या फिर आप हमारी वेबसाइट पर जाकर के देख सकते हो। अब हम बात करते हैं इसके एडवांटेजेस की। तो vacuum circuit breaker के एडवांटेजेस आपको रटने की जरूरत नहीं है, याद करने की भी जरूरत नहीं है, सिर्फ समझने की जरूरत है। एक बार आप समझ लेंगे तो आप आसानी से इनको लिख पाएंगे। देखिए, नो फायर हजार्ड्स। अब आप खुद समझ सकते हैं कि यहाँ पर कोई ऑयल मीडियम नहीं है, कोई ऐसा गैसियस, कोई हजार्डस गैस नहीं है, तो यहाँ पर फायर हजार्ड्स होने के डर भी नहीं है। फायर हजार्ड्स नहीं होता है, कॉम्पैक्ट है, रिलायबल है, बहुत ही छोटी साइज होती है बाकी सर्किट ब्रेकर्स के मुकाबले। रिलायबल का मतलब है कि जितनी बार ऑपरेट होगा उतनी बार फिनिश करेगा ही करेगा आर्क को। ऐसा नहीं है कि दस बार ऑपरेट करा और आठ बार ही सही से काम करेगा, दो बार नहीं करेगा। रिलायबिलिटी का मतलब यही होता है। तो रिलायबल है, दस में से दस बार एक्यूरेट काम करता है, हाफ साइकिल के अंदर अंदर ही फिनिश करता है, पूरा साइकिल भी नहीं होने देता है, बहुत फास्ट वर्किंग है। तो ये भी एक इसका एडवांटेज है। लॉन्गर लाइफ, इसकी लाइफ बहुत ज़्यादा होती है। एक बार आपने इंस्टॉल कर दिया उसके बाद कई सालों तक, पाँच दस पंद्रह बीस साल तक ये चलता ही रहता है। मेंटेनेंस रिक्वायर्ड बहुत कम है, इसीलिए इसको रिमोट एरियाज में यूज़ में लिया जाता है, जैसे हिली एरियाज हो गए या रूरल एरियाज हो गए जहाँ पर रीच करना मुश्किल होता है बार बार। अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वहाँ पर circuit breaker उसको चेंज करना, ये सब मुश्किल वाली बातें जहाँ पर भी होती है वहाँ पर वैक्यूम सर्किट ब्रेकर्स को ही यूज़ में लिया जाता है, क्योंकि इनकी लाइफ बहुत ज़्यादा होती है, मेंटेनेंस बहुत कम होती है। नॉइसलेस ऑपरेशन या फिर क्वाइट ऑपरेशन आप कह सकते हो। कोई गैस यहाँ पर रिलीज नहीं होती है। Low arc energy, arc energy जो होती है वो भी बहुत कम होती है, जिस वजह से क्या होता है कि जो मेटेलिक, अ, हमारे कॉन्टेक्ट्स होते हैं उनका डिटोरेशन भी बहुत कम होता है। oil circuit breakers के अंदर बहुत ज़्यादा डिटोरेट होते हैं।
और लाइटनिंग सर्जेस को भी विथस्टैंड कर जाते हैं। अगर हम डिसएडवांटेजेस की बात करें तो वो भी आप यहाँ पर खुद अपने सोच के साथ भी लिख सकते हो। डिसएडवांटेजेस ऐसा है कि अगर कोई लीकेज हो जाता है तो वैक्यूम लूज हो सकता है। वैक्यूम ही यहाँ पर मेन हमारा ध्यान रखने वाली बात है कि वैक्यूम पूरा का पूरा काम करना चाहिए। आइडियल वैक्यूम तो हम जनरेट नहीं कर सकते हैं, लेकिन अप्रॉक्स वैक्यूम आइडियल के बराबर हम बनाने की कोशिश करते हैं। दूसरा ये है कि ज़्यादा वोल्टेजेस के लिए यूज़ में नहीं लिया जा सकता, ज़्यादा वोल्टेज रेंज के लिए वहाँ पर फिर आप S F six circuit breaker use में लेते हैं। और अगर ये 36 वोल्टेज के आगे, केवी के आगे अगर हम यूज़ में लेते भी हैं तो वहाँ पर मल्टीपल यूनिट्स को ऑपरेट करना पड़ता है, जो कि एक डिसएडवांटेजेस के रूप में देखा जा सकता है। एप्लीकेशंस की अगर मैं बात करूं तो मैंने आपको बताया कि रिमोट एरियाज में काम में लिया जाता है, मेंटेनेंस कम होती है इसलिए। दूसरा, रिएक्टर स्विचिंग, ट्रांसफार्मर स्विचिंग और कैपेसिटर बैंक स्विचिंग के लिए काम में लिया जाता है और आउटडोर एप्लीकेशंस के लिए काम में ले सकते हो, इंडोर एप्लीकेशंस के लिए भी काम में लिया जाता है, जनरली 66 केवी तक काम में लिया जाता है। तो ये कुछ जनरल बातें हो गई vacuum circuit breaker के बारे में। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो।